हेलो प्रेंट्स आज आपको हम बताएंगे हिंदी वर्ण माला क्या होता है सबसे पहले भात ध्यान नकना होगा फिर पूछा जाएगा हिंदी दिवस कम मनाया जाता है तो ध्यान लखेगा हिंदी का सही करम क्या होता है हिंदी किस करम मतलब सही करम में विवस्तित लिखा जाता है तो सबसे पहले आप ध्यान लखेगा कि सबसे पहले हम संस्कृत लिखते हैं प्राकित ke बाद ुबाद लिखते है। सबस्कित की बाद कि बाद कीणे बाद के आता है। यह सबकित बाद के बाद ौहट। वर्डों के समदाए को, मतलब देखो, वर्ड और अच्छा रेकी होते हैं नखीगा, वर्ड और अच्छा दुनों एकी है, वर्डों के समदाए को वर्ड माला कहते हैं, यह ध्यान लखेगा आपका, क्योंकि जब कई सारे वर्ड आपस मिलते हैं, तो वर्ड माला का निर्मार करते हैं. अब किनने हैं? अब यूठ कितने हैं? benefit ow роб ikonu कितने भागों में डिवाइट किया गया? डो भागों में डिवाइट कियागोई है. एक स्वर और दूसरा, डेंजल स्वर होता है हमार 15 होता है. कितने होता है आप लोग जो लिखेत स्वर होते है हमारे आ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ए, आ, ओ, ओ, और, ओ, यह हमारी क्या है? इग्यार है. अब हम आपको पताएंगे जो वाने स्वतंत रूप से बोले जाते हैं, या जिर वर्डों का उचारणा हम स्वतंत रूप से करते हैं, उन्हें स्वर कहते हैं. इध्यान लखिएगा. सबस चुटाओ, बढ़ाओ, री, ए, और इसके बाद, ए, और इसके बाद, ओ, और आओ. ए हमारे इग्यारे स्वर हैं. द्यान से समझेगा, जब लिखित आधार पर हो, तो अगर पूछेगा, कोश्चन आ गया, पेपर में आपके, कि स्वरों की संख्या कितनी हैं, तो आप स्वरों की संख्या, स्वरों की की संख्या, तो आप लगाएंगे, आप स्वरों में, ट्रिक दस को, तस अप सही होगा, कैसे, आप ध्यान से समझेगा, देखो, इसको बोलते हैं, हस से आ, इसको बोलते हैं, छोटे को बोलते हैं, लगू, अब बड़े आ को बोलते हैं, द् अगलोय ने छोटा, तो उचारण के अधर पर शुरो की संख्या मेरे दोस्त कितनी है? 10, कौन कौन से है? देखिएगा, यहाँ जो री होता है, यहाँ जो 11 में है, जो री होता है, इन नहीं होता है, उचारण के अधर पर, अब पूचोगे क्यों Saturday नहीं होता है? ध्याद समझेगा जो री हमारा है री किस से मिलकर बना है अधर है और ई से मिलकर बना है लेकिन जब हम री को लिखते तो जरूर है लेकिन हम बोलते नहीं है उचारण नहीं करते हैं जैसे हम कहे दिये प्रिष्ट तो प्रिष्ट में देखे गए री का मातरा है टिक प्रिष्ट में हमने तो लिख तो दिया प्रिष्ट लेकिन क्या है इसमें री लिख रहे हैं लेकिन इसको उच्चारण नहीं कर रहे हैं जैसे हम कहे दियें प्रिथभी प्रिथभी बोलतो रहे हैं लेकिन हम rebck रहे हैं लेकिन इसको उचारण नहीं कर रहे हैं जैसे हम कहीं में सिरिष्टी EP क्या है यह उचारण नई कर रहे है इसलिए उच्चारण के आधार पर स्वर्ड होता है दस होते हैं ए चीज आपको ध्यान लखना होगा टिक स्वर के भेद, स्वर का भेद क्या होता कहा है, हस और एक मात्रिक स्वर, एक ही है, ठीकि इस से को मोल स्वर भी बोलते हैं, ध्याद समझेगा, कई कई आपको मोल स्वर फी दिखेगा अभी बता letter स्वर जाएượng, ठीक है इसी को हस बोलते हैं मातरी क्या मूल स्वर अब देखिए जिन वर्णों का उचारण करने में समय कम लगता हूँ बतलब ऐसा कोई वर्ण है जिसको उचारण कर रहा है समय कम लगता है जैसे आ, ई, उ, और री इसको जब उचारण करते हैं तो हमारा समय क्या होता है कम लगता है इसलिए इसको हमारा हस स्वर बोलते हैं दूसरा स्वर हमारा जो होता है, उसको बोलते हैं दीरगिस्वर, क्या बोलते हैं दीरगिस्वर या दीमात्रिक स्वर, जैसे जिन वर्णों का उचारण हस्वर के अपेच्छा दुगना समय लिता हो, मतलब देखो जिन वर्णों का उचारण करने पर हस्वरों की अपेच्छ अधिक समय लगता हो, उन्हें हम दिर्गिस्वर कहते हैं, जैसे जिन स्वरों का उचारण, हस्वर दिर्गिस्वर की अपेच्छा दोगना समय लगता हो, उन्हें हम प्लूत स्वर बोलते हैं, जैसे कहीं कहीं, आप आप देखें होंगे, प्लूत स्वर के एक्जामपल, लिखा है बापरी, ध्यान स्विएगा, बापरी, जिसमें बोलने में बापरी, तो ऐसे क्या होता है, समय जादी लगता है, जैसे कह दिया ओम, ओम क्या है, ओम जब बोलेंगे ओम, जिसमें क्या होगा, समय ज्यादा लगेगा, तो जिनमें समय क्या होता है, हस और देर किया पेच्छा ज्यादे समय लगता है, उन्हें हम प्लोत स्वर बोलते हैं, या त्री मात्री स्वर बोलते हैं, या बहुमात्रिक स्वर बोलते हैं, उत्पत्य की आधार पर स्वर कितने होते हैं, ध्यान से समझेगा, उत्पत्य की आधार पर जो स्वर हमारे होते हैं, वो होते हैं दो, पहला कौंसा होता है, मूल स्वर, क्या होता है, मूल स्वर, मूल स्वर क्या होते है, ध्यान से समझेगा, जैसे कह दिए जो वड़ एक खंड के योग से मिलकर बनते हैं उन्हें हम मूल स्वर कहते हैं जैसे A, E, O ag Re यह हमारी क्या है? मूल स्वर है, इसके बाद दूसरा होता है उतपत्ति की आधार पर स्वर संधिचवर, क्या होता है? संदी स्वर, अब संदी स्वर क्या होता है, जो वन दो खंडों से मिलकर बनता है, उन्हें हम संदी स्वर कहते हैं, अब खंड मतलब क्या होता है, जैसे हम लिखना है, यहां समझेगा, अब प्लेस आ, एक खंड, एक खंड ए है, एक खंड ए है, इसे को बोलते हैं, ठीक, जो दो खंडों से मिलकर बनता है, उन्हें हम क्या कहते हैं, संद कहते हैं, संद में क्या होता है, एक समान जाती के खंड होते हैं, एक अन जाती के खंड होते हैं, तो समझेगा, संदी स्वर क्या है, संदी स्वर दो प्रकार के होते हैं, कि ते प्रकार के हैं, पहला हमारा होता है, सजाती स्वर क्या होता है सजाती स्वर सजाती स्वर में क्या होते है सजाती स्वर किसे कहते है जो समान जाती किसे मिलकर मिलकर बनते हैं उन्हें हम सजाती स्वर कहते है बिजाती स्वर किसे कहते है जो बिभिन जाती उसे मिलकर बनते हैं उन्हें हम बिजाती स्वर कहते हैं जैसे समान जाती से मिलकर क्या बनेगा जैसे देखिए आपका दीरगा है दीरगी ए है दीरगी उ है तो एक कैसे बना होगा एक खंडे है समान जाती किसे दोनों है ध्यान से समझेगा आ आ मिलकर बड़ा बना E और E से मिलकर क्या बना बड़ी E बना U और प्लस U से मिलकर क्या बना बढ़ाओ बना तो यह देखिए समान जाती क्या है क्या है A समान जाती समान जाती से मिलकर क्या जो बनता है वड उसे हम सजाती स्वर कहते हैं दूसरा है हमारा बिजाती स्वर जो बिभिन जातियों से मिलकर बनता हो, जैसे हम कहती है A, तो A जो हमारा है, वो बिभिन जातियों से मिलकर बना है, जैसे A, A बना होगा कैसे, A, पलस E से, A, पलस E से मिलकर बना होगा, इधान रखेगा, देखे, एक इसका अलग जाती है, और इसका अलग जाती है, इसलिए A बिजाती हो गया, जैसे A आपका A बना होगा, तो A पलस A से मिलकर बना है ठिक, जैसे आपका O बना होगा तो किस से बना होगा A पलस O से मिलकर बना है, A पलस O से मिलकर बना है, विविन जात के दुनों है, जैसे आपका O बना होगा तो A पलस वो से मिलकर बना होगा तो यह देखिए यहाँ पर क्या है विमिन जातियों से मिलकर जो बड़ बनते हैं उन्हें हम बिजाती स्वर करते हैं अगर पूछेगा सजाती स्वरों की संक्या कितनी है तो तीन है अगर पूछता है पेपर में बिजाती स्वरों की संट्य कितने है तो चार है। पर कभी कभी पेपर में आपसे पूछ लेगा कि जीवा के आधर पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं। तो आपके आपसन में देदेगा, जैसे दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे देदेगा, तो आपको टिक लगाना है किस पे? तीन पर, किस पे? जीवा की आधर पर जो स्वर होते हैं, हमारे तीन होते हैं, धान समझेगा, अग्र भाग, तीक ए वाला जो भाग है इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्श्य भाग, आए जो बीच में होता है, इसको हम बोलते हैं मध्ध भाग, क्या बोलते हैं मध्ध भाग, तो जब हम जीब बोलते हैं तो हमाद जब हम कोई अच्छर बोलते हैं तो जीब का कमपन होता है, उस कमपन की according इस वर्डों को रखा गया है, अग्रमध और पश्च में, देखेगा, पहला होता है अग्रस्व ए और ए, इसमें क्या होता है हमारा जीब का अगला भाग कारे रहता है, ध्यान से समझेगा, ए और ए, ठिक, ए हमारा इसमें लगुई और दीरगी, लगुई और दीरगी, ध्यान से समझेगा, ठिक, इसके बाद क्या होता है मध्ध स्वर, क्या होता है, मध्ध स्वर, मध् बीच वाला भाग, ये वाला भाग कार्यार में होता है, अब देखो, किसी को कभी-कभी पूछता है, कभी आपसे पेपर पर में पूछ लेगा, कि केंदरी स्वर किसे कहते है, तो इसे को हम बोलते है केंदरी, केंदरी मतलब होता है मद्ध, ठीक, कह देगा उदासीन स्वर क् उदासेन, इसी को हम लोग बोलते हैं उदासीन स्वर, ठीक, मद्ध स्वर को यह हम लोग बोलते हैं, केंदरी स्वर या उदासीन स्वर, तो यह चीज आपको ध्यान लखना होगा, पेपर में आपको किसी भी प्रकार से घुमा फिरा के पूछी लिता है, चलिए इधर देखि तीसरा होता है पश्चे स्वर, क्या होता है पश्चे स्वर, पश्चे स्वर में हमें ध्यान नगरा होगा, जिन स्वरों का उच्छारण, जिब के पिछली भाग से होता है, मतलब यहां से होता है, यहां से, तो उसे हम कहते हैं पश्चे स्वर कहते हैं, जैसे आ, उ, उ, ओ, पहला है आविर्त मुखी, देखेगा इसमें दिखा है आ और बृत माने क्या होता है? आप पढ़े होंगे मैं बृत माने होता है गोला, क्या होता है? गोला, इसके आगे आ लग गया मतलब गोला नहीं होगा, आविर्त मुखी मतलब जिसमें हमारा ओट गोल नहीं होता है, जि आविर्तमुखी स्वर कहते हैं, देखिए इसका डिफिनेशन आपके सामें लिखवा दिये हैं, जिन स्वरों का उचारण में ओट गोलाकार अथवा बृतमुखी नहीं होते हैं, उन्हें आविर्तमुखी स्वर कहते हैं, ठिक, जैसे आ, आ, ई, ई, ए, औरे, इन वर्डों को अगर हम बोलते हैं, तो इसमें हमारा ओट क्या होता है, गोल नहीं होता है, यह चीज आप घंड कहेगा, दूसरा जो इसका प्रकार होता है, आपका बृतमुखी स्वर, बृतमाने आप जानते हैं, बृतमाने इब बता है, गोला होता है, मतलब जिन में, जिन वर्डों को बोलते हैं, हमारा ओट गोल हो जाता है, उसे हम बृतमुखी स्वर कहते हैं, इसके नाम में ही इसका गुण छिपा हुआ है, जैसे हम बोले ओ, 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 और ओ, इनको बोलेंगे तो हमारा क्या होगा, ओट गोल होगा, बाकि आपके सामने डिप्रेशन हम लिख दिये हैं, जि प्रित लग गया, मतलब बोट हमारा गोल होगा, इस चीज़ आप धर रखेगे, इसके बाद कभी कभी आपसे परस्वर कुछता है, कि मातरा के आधार परस्वर कितने होते हैं, पहला होता है आपका हस, और दूसरा आपका होता है, दिर्ग, हस्वर का हम लोग बोलते हैं, जैसे बड़ा A, बड़ी E, बड़ा O, A, O, और O, यह हमारी क्या होते हैं, धीर किस स्वर होते हैं, टिक, इसका सिंबल होता है, आप लोग जैसे दोहा पड़े होंगे, चौपाई, चंदले देखे होंगे, इन सब को सिंबल हो, मुख खुलने या मुख बीवर के आधार पर स्वर, देखेगा, कि जब हमारा मुख खुलता है, तो उसके वर्ण जो होते हैं, अलग-अलग प्रकार के होते हैं, कभी-कभी आपसे देखे, अगला है आपका, मुख खुलने या मुख बीवर के आधार पर स्वर, देखे, तो आप बोलेंगे तो क्या होगा स्वर हमारा मुह है बहुत ज्यादा खुलता है मुह खुलने के अधर पर जो हमारे स्वर होते है चार होते है पहला बिब्रित उसे कहते है जिन में हमारा मुह सबसे अधिक खुलता है आप बोलेंगे तो मुह सबसे अधिक खुलेगा अर्थ बिबृत स्वर, देखें, अर्ध बिबृत स्वर क्या होता है, जिन स्वरों के उचारण में, बिबृत स्वर के इस्तिती में, मतलब इसके इस्तिती में, इसमें, क्या है, थोड़ा सा अधिक मुझ खुले, उसे हम अर्ध बिबृत स्वर कहते हैं, ठीक है, जैसे कह दिए, ए A, O, A, A, O, ठीक है, जैसे, तीसरा नंबर आपका है, संब्रितिस्वर, संब्रितिस्वर क्या होता है, जिन स्वरों के उचारण में मुख बंद रहता है, उन्हें हम संब्रितिस्वर कहते हैं, जैसे हम कहते हैं, जैसे हम कहते हैं, इ, E, O, और O, ठीक है, इसके लिए जबलेंगे एपी बन रहेगे इसesका अंबलेंगे सब्लेंगे सम्हिक बूंधीसवर की बाद जहब्त हां पॉलेंद सलता है इसके इसके श्तिति में थोड़ा शुया आपको आपको ध्यान में रखता होगा उधे उसे अर्द संब्रित स्वर कहते हैं जैसे ए और ओ, ए और ओ को बोलते हैं सार्ट में ओई ठीक यह चीज आप ध्यान रखेंगे पहला चीज क्या धान रखेंगे कि मुख खुलने के आधर पर या मुख वीवर के आधर पर जो हमारे स्वर होते हैं चार होते हैं पहला जो हमारा होता है विब्रित स्वर होता है विब्रित मतलब जिसमें हमारा मुख सबसे अधिक खुलता हुसे हम विब्रित करते हैं जिसे क कि U यह मतलब E, E और U और U, ठीक, तीसर चाहुता नमबर आपका होता है, अर्द संब्रितिस्वर, जिन स्वरों में, संब्रितिस के अपेच्छा थोड़ा सा मुख खुलता है, उसे हम अर्द संब्रितिस्वर कहते हैं, इसमें A और O, जैसे O यह कह सकते हूं, तो देख लेते है कि अर्द स्वर किसे कहते हैं, संघर से हीन स्वर किसे कहते हैं, ध्यान लखेगा, यह जो यह और O होते हैं, इसको हम लोग संघर से हीन स्वर बोलते हैं, या अर्द स्वर बोलते हैं, ठीक है, एक इसके कॉर्णिंग होता है, डाक्टर भूलाना तिवारी के, अनुसार य क्या है हमारा संघर से हिन स्वर है ठीक जैसे कंट स्वर क्या होता है आ और आ क्या होता है कंट कंट माने नीचे से द्यांसरे कंट माने नीचे से आ और आ किसे बोलते है कंट से बोलते है कंट से उपर तालू होता क्या होता तालू तब ए और ए किसमें आ जाएंगे तालू में कंट्ठ औस्टी और कंठ्टो प्रष्ट्ट होथाई यहां पर आपका सवर्ण होता है जो हमारा होता है तोटल वेंजनों की संख्या है तह 30 कितनी है तह 30 है जो वन स्वरों की सहायता को लेकर बोले जाते हैं उन्हें हम वेंजन कहते हैं इधर देखिए जैसे हम कह दे कह तो कह कैसे बना होगा जहां से समझेगा कै के नीचे हलंत लगा जे तो आधा कै इसमें मतलब स्वर क्या हो गया निकल गया स्वर रहीत आउ रहा इनी से मिलकर तो भी बना होगा कै तो यह जो है कै के नीचे हलंत लग गया इसको बोलते हैं स्वर रहीत क्या बोलते हैं स्वर रहीत स्वर रहीत वेंजन क्या बोलते हैं जिन वर्णों का उच्चारण हम स्वरों की सहायता से बोलते हैं, उन्हें हम वेंजन कहते हैं, टिक, आया सोज में, वेंजन कितने प्रकार के होते हैं, मुक्रूप से तीन प्रकार के होते हैं, टिक, वेंजन जो भेद हैं, उन्जनों का चुन देज़ हैं, पहला जो आपका ह जिन वर्णों का उचारण हमारे सरीर के अंगों से असपर्स होका चूकर होता है उन्हे श्पर्स लेंजल कहते हैं जैसे पहला आपका है पहला कंठी वेंजन क्या बोलता है कंठी वेंजन हैं डूसरा है छैवर्ग को जो हमें बतल सक कंठ के बार के बार का का आईगी इसके बार Parks सीड़ाईंगे मुटा मतलब जूकी बीच भाग गाई क्या करते है पेपर में पूछ लेता है कि कंठी वेंजन क्या है ऐसे कुछ देखा इसके बाद तीसरा नमबर आपका है तैवर्ग तैवर्ग क्या होता है इसको बोलते है दंती वेंजन दात से बोली जाते हैं कहां से बोली जाते हैं अब देखिए इसका मतलब समझे कंठ माने जो कंठ से आवाज निकलता है उसको कंठी वेंजन बोलते हैं तो हमारे कंठ से निकलना है तालू मतलब जो कंठ से उपर जो तालू होता है वहां से जब कोई वेंजन निकलता है उसको बोलते है तालू वंजन चैवर्ग को हम बोलते है तालू वंजन एक वर्ग में कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल-कुल करते हैं इसके बाद निकलेगा इसके बाद पाइवर कहा निकले आतके निकलते हैं उस में ओट से निकलते हैं इसके बाद दीघ्यारल civils प्रकारिस मों अंधने ओठ разв गर्म हवा निकलती है उसको हम भोलते हैं उसमरे से सह, इसमें क्या जब बोलेंगे, तो गरम होलेगा, इसके पाद आप कहा आता है, अब कभी कभी पेपर में पूछ लेता है, यह बताइए, उसमें बेंजनों की संक्या कितनी होती है, तो आपको कैटरिव लगाना है चार, इसके बाद अन्थस्त क्या होता है अन्थस्त बेंजन में मुख और नाक सी बाई बाहर निकलती है उसे हमें अन्थस्त बेंजन कहते हैं यह हमारी चार अन्थस्त बेंजन होते हैं अब देखिए कुछ और भी बेंजन होते हैं जैसे सहीक्त बेंजन अब अभी आपको सवर में पढ़ा है सविक्ति सवर क्या होता है सविक्ति बिंजन जो आपका होता है जो च्रे होता है क्या और से से मिलकर बनता है जो क्या है इसको सवर रहीत कहते हैं कहते हैं सवर रहीत है त्रे जो है त्रे और से मिलकर बनता है त्रे क्या है स्वर्रहित है ठीक है अग्य जो मिलता है जय मतलब जय आपका क्या स्वर्रहित है अंग्य इसके बाद स्रे क्या होता है आदा स्रे मतलब स्वर्रहित स्रे और राय से मिलकर बनता है दान समझें इसके बाद अयोग बाह अयोग बाह अयोग बाह वे आधार पर बाटा गया जीवया के आधार पर फोस्ट के आधार पर उतपति के आधहर पर वैसे हमारे बंजन को भी अलग-अलग आधहर पर भाortun गया है तोटल बंजन आपके जानती है सिथिल बंजन करते हैं सिथिल बंजन होते हैं औब इसके बाद हम बात करते हैं मंध्य भंजन कर लाती है अब इसके बाद आता है घोसत्य के आधार पर बेंजनों का अबरगी करण अब देखें घोसत्य के आधार पर बेंजनों का अबरगी करण करण कोशन पुछ लेता कितने होते हैं तो सघोस और अघोस आप नाम सुने होंगे टिक इस दो प्रकार के होते हैं पहला होता है देखे हम पहले सिखते हैं अगोस वेंजन के बारे में अगोस वेंजन होता क्या है अगोस वेंजन किसे कहते हैं देखे जिन वर्डों को चारण में स्वर्त अंत्रिगा में कमपन ना हो क्या ना हो कमपन ना हो उन्हें हम अगोस कहते हैं ठीक है मतलब हमारी जो स और प्रतिक प्रतिक की इधर जो होता है इस साइड सलाइन के है सब है आप आप देखिए एक चीज और होता है, इसमें सी दिया, पूछका पूछता है, नुकता जो जय होता है, इक किसकी दिन है तो आप कह सकते हैं राजास्वी परसास सितारे हिंद की दिन है जिसमें हम नुक्ता जै और फै सब पढ़ते हैं इसके बाद मित्र बात करते हैं घोस क्या होता है या घोस को हम लोग बोलते हैं सघोस बेंजन, क्या बोलते हैं जिन वर्डों को चाण में स्वर्त अंत्रिका में कमपन हो उन्हें सघोस वेंजन कहते हैं जैसे देखिए प्रते एक वर्ग का तीसरा, तीसरा, चौथा और पच्छवा और सभी स्वर, कितने स्वर हैं यारे स्वर, तिक द्रिगुण वेंजन दो होते हैं डय और धय भी बताएं आपको इसके बाद 4, अंतस्ति यारा लव है अब बताएं ठीक इसके बाद, है और यार réussi ये हमारे क्या होते हैं सघोस वेंजन होते हैं तो अगर एक बार यात कर लेते हैं पुरा वर्ग यात कर लेते हैं अगरइब दूसरा होता है उसके पीसरा का न होता है ऄगएँ वोते हैं टिक जितने स्वर होते हैं आप प्राणत्व के आधार पर विंजनु का वरगे करण प्राणत्व के आधार पर विंजनु का वरगे करण दो है पहला है ध्याद से समझझीघा अल्प पर विंजनु क्या होता है जादें तेखिए कनफूज नहीं होना है आपको प्रतेक वरगे का वरगे आपको पूरा याद करेना है 25 वरड़ इसके बाद आप आराम से इसको डीफाइन कर सकते है जैसे तेखिए मेरे दोस्त लिया होता है मुक और नाक से ववाह निकलता हो उसको हम अलब राण प्रतेक्षा निखवा है यह क्या होते हैं सभी अलब राण की जो संख्या होती है, फुल टोटल कितने होती है, 31, कभी-कभी पोशन पूछ लेता है आपसे, कि चलिए बताइए, कि अच्छरों की संख्या या वर्णों की संख्या कितनी होती है, आपको आपसन में देदेगा, तो आपको टिक लगाना है, 31 पर, ध्यार न किएगा, 31 कैसी मे इसको गिनेंगी तो तीन और कितना वर गए पांच तीन पांचे 15 ही हो गए 15 वर्ड़ हो गए 15 वर्ड़ हो गए 15 चार पंदर चार 19 19 और 1100 तो 19 और 11 क्या हो गए 30 और 31 31 हमारे वर्ड़ हो गए ठीक है यह ध्यान लखेगा इसका इसका स्क्रिंसोट आप ले लीजिएगा इसके बाद देखिए महाप्राण क्या होता है महाप्राण क्या होता है जिसमें मुख और नाक से समान मात्रा में वाई निकले मतलब हवा निकले उसको हम क उसमें जिन कितने विद्ध आपको पता है चार होते हैं कौन से सासा है ठीक आउज के बड़ देखे इनकी जो संक्या होती है 15 होते टूटल कितने होते 15 तक गिनिएगा तेखे गए धर क्या और चैवर के चैवर के ड़ेड है तेवर के थन है पैवर के फैप अब है इसको ग महाप्राण में विद्जनों की संक्या कितनी होती है तो विद्भक के देंगे चैथ है अब कुछ ऐसे हैं जो उन लाइनर है वन लाइनर आप याद कि आपके एकजाम में बहुत osiलदा पाया करेगा जैसे कंठ विद्जन किसे कहते ईट अ शैय को ग्ुफ सब थाजन किसे क प्रकम्पीट मतलब होता है जिसमें क्या होता है हमारा जीव सबसे रहा जीव को रगड की जाते हैं ठीक है पार्सविक विंजन क्या होता है ले को पार्सविक विंजन कहते है इसके बाद अस्पर ससंघर्सी अस्पर ससंघर्सी क्या होते है जो जीब को रगड़ की जाते है ठीक है जैसे चैच जैज ठीक है इसके बाद संघर्सी क्या होता है फैस है जैस है इक होते है हमारे संघर्सी वेंजन होते हैं, तो यहाँ पर आपका वेंजन होता है समात, अब आपको सीरीज लेकर आएंगे, इनके उपर कोश्चन आपका कराएंगे, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपने दोस्ते में अधिक से अधिक इस वीडियो को सेर करिए, धन्यवाद